तो जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बात किया था Brown Agarbatti बनाने के कंप्लीट प्रोसेस के बारे में, और बहुत सारे लोगों ने वीडियोस देख के और काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट्स किए, और उसमें से कुछ कमेंट्स जो है डिपिंग रेशियो के ऊपर था। तो आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे और उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो भी आपको अच्छा लग, लगेगा और जानेंगे कि हम स्मॉल क्वांटिटीज़ में कैसे Brown Agarbatti को डीप करेंगे, मतलब उसमें परफ्यूमिंग हमें किस तरीके से करना होता है। और दूसरी चीज़ होती है इसकी डिपिंग रेशियो, जो कि बहुत सारे जो Brown Agarbatti के ऊपर काम करते हैं सो उनको डिपिंग रेशियो एडजस्ट नहीं होता उनकी अगरबत्ती में। सो उनके बारे में बात करेंगे। जैसा कि हमने उसमें प्रीमिक्स बनाने का कुछ फार्मूलेशन मैंने आपको बताया हुआ था, सो उसमें एक कैल्शियम कार्बोनेट का पाउडर यूज़ होता है। सो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जब डिपिंग रेशियो एडजस्ट नहीं होता, उसमें दो चीज़ें होती हैं। पहला, एक तो आपकी अगरबत्ती की वेट जो है बढ़ जाती है, और दूसरी चीज़ उसके साथ साथ जो है डिपिंग रेशियो भी वो मेंटेन करता है। लेकिन वो आप किस स्थिति में यूज़ करेंगे, जब आपका पाउडर जो है क्वालिटीज़ अच्छी नहीं होगी, क्योंकि जो डिपिंग रेशियो होती है वो पाउडर्स के ऊपर ही डिपेंड होती है। जैसा कि आप जानते होंगे कि ब्लैक अगरबत्ती में ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं होता, हम चारकोल और वुड पाउडर का कॉम्बिनेशन को ऊपर नीचे करते हैं तो डिपिंग रेशियो एडजस्ट हो जाता है। लेकिन इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है क्योंकि ये प्योर वुडनेस होती है, जो कि टी वन पाउडर है। टी वन पाउडर के बारे में मैंने आपको काफ़ी वीडियोज़ में आगे बता चुका हूँ, सो उसके बारे में अगर जानना हो तो आप वीडियो आप चेक कर सकते हो। तो मेरा कहना ये है कि इसमें डिपिंग रेशियो एडजस्ट करने के लिए कैल्शियम कार्बोनेट पाउडर का यूज़ करते हैं, जो कि ये एक तरीके का वो चूना पत्थर बोलते हैं या फिर उसको मैग्नेट पत्थर के नाम से भी जानते हैं। सो उनका यूज़ ज़्यादातर लोग बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ में कई कई यूज़ कर लेते हैं, जिनकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स आ जाती है, बर्निंग की इशू हो जाती है। डिपिंग रेशियो एडजस्ट करने के चक्कर में इतना ज़्यादा यूज़ किया जाता है कि बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। सो ऐसा करना सही नहीं है। दूसरी चीज़, जब भी आप पाउडर्स ख़रीदें टी वन पाउडर, तो उसकी थिकनेस आपको ध्यान देनी है। जो कि थिकनेस होती है, जैसा कि मान के चलिए, थिकनेस का मीनिंग ये है कि जो पाउडर का चिकनापन होता है, मतलब 60 एम एस हो, 80 एम एस हो, 100 एम एस हो, सो इस एम एस के ऊपर ही वो जो है डिपेंड होती है। सो आपको ध्यान देना है कि जो बारीक होती है 60 एम एस, वही आपको यूज़ करनी है। सो उसमें आपको कैल्शियम का ज़्यादातर यूज़ नहीं करना पड़ेगा, करना भी पड़ेगा तो आप 10 से 15 ग्राम यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा Brown Agarbatti और टी वन के बारे में कुछ बातें। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि ये है हमारे पास ब्राउन स्टिक और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और इसे हम स्मॉल केस के अंदर करेंगे, मतलब छोटी क्वांटिटी में करेंगे, वन के जी के अंदर, ताकि आप लोगों को अच्छे से अच्छा ये समझ में आ सके। सो वन के जी हम जो है रॉ स्टिक रखे हुए हैं, ब्राउन स्टिक। अभी ये है नाइन नाइनटीन एट, मतलब एक के जी के लगभग ये है। अब उसके बाद जो है हम इसे थोड़ा अलग जगह पे रख देते हैं। सबसे पहले आपको लेना होगा कोई बर्तन, जैसा कि कुछ भी बर्तन आप ले सकते हो, डिब्बे में कर सकते हो। स्टील की बर्तन हो तो ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि जो डीपी होता है, डीपी ऑयल होता है, वो थोड़ा सा केमिकल लेस होता है। सो प्लास्टिक की डिब्बा थोड़ा सा आपको दिक्कत कर सकती है। सो कोशिश करें कि स्टील का जो भी बर्तन हो उसे यूज़ करें आप। सो सबसे पहले हम डालेंगे डीपी ऑयल, और ये हमारा जो है वन फाइव के रेशियो में होगा, तो डीपी ऑयल हम डाल देते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि हमने जो है 500 ग्राम डीपी ऑयल ले लिया है, 500 ग्राम हमने डीपी ऑयल डाल लिया है। अब इसके बाद हम जो है परफ्यूम डालेंगे, कि काफ़ी एक्सपेंसिव है, प्रीमियम क्वालिटी में है। और ब्राउन स्टिक में ज़्यादातर फैंसी परफ्यूम्स का ही यूज़ करें, जो कि क्वालिटी बेटर होती है। और फैंसी परफ्यूम्स जैसा कि मैं नाम बोलूँ तो ऊद हो गया, कस्तूरी हो गया, अंबर हो गया, मस्क हो गया, तो ये सारी परफ्यूम्स जो है थोड़ी सी प्रीमियम क्वालिटी में होती है, मतलब थोड़ी सी महंगी होती है। सो इनका यूज़ आप ब्राउन स्टिक में ही ज़्यादा कीजिए, ब्राउन स्टिक हो, कलर स्टिक हो, सो ये उसमें अच्छी प्रीमियम क्वालिटी में बनती है। सो ये हम लेंगे 100 ग्राम, क्योंकि अभी हम वन फाइव के रेशियो में इसे डिपिंग करेंगे। अभी ये हमारा हो गया 100 ग्राम, और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी इसकी होती है। ये बहुत हार्ड एंड फास्ट होती है उद, जैसा कि आप जानते ही होंगे कि काफ़ी पॉपुलर है ये अपने प्रीमियम क्वालिटी के नाम से। मिक्सिंग करने के लिए आपको एक तो एक कोई जार में आप डाल के उसे मिक्स कर सकते हैं, और नॉर्मल किसी चीज़ से भी आप मिक्स कर सकते हैं। और ये प्रोसेस अभी मैं नॉर्मली करूँगा, क्योंकि वीडियो बनाने में टाइमिंग की बहुत ज़्यादा कमी होती है। वीडियो अगर पूरा प्रोसेस किया जाए तो काफ़ी लंबी बन जाती है। वैसे मैंने इसके लिए काफ़ी और वीडियोस बनाए हुए हैं, तो वो चीज़ें आप देख सकते हैं। मिक्सिंग का प्रोसेस, डोलेशन और काफ़ी सारी चीज़ें मैं वीडियो बना चुका हूँ, सो वो आप देख सकते हो। अभी फ़िलहाल जो है हम थोड़ा ईजिली प्रोसेस में करते हैं। तो कोई चीज़ें ले लेते हैं जिससे ये मिक्स हो जाए।
इतना मिक्सिंग काफ़ी है, इतना आप कर सकते हो। और और अच्छे से मिक्सिंग आपको करना होगा तो किसी जार में आप उसे डालिए, डालने के बाद अच्छे से उसको सेक करके आप रख दीजिए, तो वो भी एक अच्छा प्रोसेस होता है मिक्सिंग करने का। वन के जी हमारे पास रॉ स्टिक है और जो डिल्यूशन हम दिए हैं वो है वन फाइव का, मतलब हमारा 600 ग्राम का जो एवरेज कंपाउंड रेडी हुआ है। और इसे हम डीप करने के बाद चेक करेंगे हमारा डीपिंग रेशियो की कितना इसमें आता है। सो, जब भी स्टिक में आप डिपिंग करें तो ध्यान दें, अगर ये किसी धागे से बंधी हुई होगी सो थोड़ी ढीली होनी चाहिए, या फिर इसमें रबड़ लगा होगा तो भी ये ढीला होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा फ्लेक्सिबल या फिर टाइट होने से क्या होता है, परफ्यूम का जो एग्जॉप्सिंग होता है वो छूट जाता है बीच में से। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखें। इसको अच्छे से आपको डीप करना है। थोड़ा स्मॉल केस में होने से थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है क्योंकि परफ्यूम की क्वांटिटीज़ काफ़ी कम है। और एक चीज़ आपको देखनी है कि इसमें परफ्यूम अच्छी तरीके से एग्जॉर्ब हुआ है कि नहीं, मतलब सोखा है कि नहीं। उसके बाद आपको इस पोजीशन में आपको रख देनी है ताकि जो परफ्यूम्स एक्स्ट्रा है वो आपका नीचे किसी ट्रे से आ जाएगा। इसके बाद हमने जो है आधा घंटा सूखने के लिए छोड़ दिया था। मैक्सिमम टाइम जो है चार से पाँच घंटे आपको ये सूखने के लिए छोड़ना है, लेकिन अभी हमें डिपिंग रेशियो जो है चेक करनी है। सो डिपिंग रेशियो चेक करने के लिए आपको इतना टाइम देने की ज़रूरत नहीं है, वो आपका पैकिंग का प्रोसेस होगा तो उसमें आपको सात से आठ घंटे तक इसको रखना है। तो ये है हमारी स्टिक, और इसके साथ में जो ये ऑयल्स है वो इतनी सारी निकल के आई है। तो इसको फिर से अपन जो है बर्तन पे डाल लेते हैं। उसके बाद जो है हम इसे वेट करके देखते हैं। तो जैसा हमारा ये वेट मशीन है और ट्रे को हम ऊपर रख देते हैं और ये पहले उसे हम ट्रेलर कर लेते हैं ज़ीरो। सो अभी आप देख रहे होंगे ये हमारा जो है पूरा ज़ीरो है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। और जो है हम स्टिक जो है डालते हैं। सो आपको दिख रहा होगा कि जो हमारा एग्जैक्ट जो वेट आया है वो है एक के जी दो सौ चौरानवे ग्राम।
तो दो सौ चौरानवे ग्राम जो है वो है हमारा डीपिंग रेशियो, जो कि 300 ग्राम एवरेज मान के चलिए आप, वो 300 ग्राम के आसपास हमारा ये डीपिंग रेशियो इसमें आया हुआ है। सो ये डीपिंग रेशियो आपको निकालना आना चाहिए और एवरेज जो है हमारा 250 ग्राम से लेके 300 ग्राम तक एग्जॉब्स होना चाहिए वन के जी अगरबत्ती के अंदर। और ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ऑयल ज़्यादा अगर सोख लेगा, मतलब ज़्यादा एग्जॉर्ब करेगा 300 से ऊपर साढ़े तीन सौ चार सौ तक, तो उसमें आपका ही नुकसान है। तो इस तरीके से जो है हमें डीपिंग रेशियो जो है निकालना होता है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और आगे कुछ नए टॉपिक्स में बात करेंगे, जो कि हमारा धूप मेकिंग के ऊपर वीडियो कुछ अधूरा रह गया था, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। और प्लीज़ हमारे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन मैं इस चैनल के थ्रू आपको देते रहता हूँ। तो मिलते हैं अगले कुछ नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।